Muscle tissues, the cardiac muscles. First the contents, cardiac muscle tissues, structure of cardiac muscle tissues and the function of cardiac muscle tissues. First the cardiac muscle. Students, अगर हम बात करें कार्डियक, कार्डियक का लफ्ज़ जो है वो डायरेक्टली हार्ट से रिलेटेड है। जैसे हम कहते हैं कि ये कार्डियोलॉजी का डिपार्टमेंट, कार्डियोलॉजी का डिपार्टमेंट तो ये होगा कि वो हार्ट से रिलेटेड डिपार्टमेंट है। इसी तरह से जब कार्डियक मसल्स का वर्ड आता है इट मीन्स ये वो मसल्स हैं जो हमारे हार्ट को बनाते हैं, they are specific to the heart. इसकी डेफिनेशन में भी हम यही कहते हैं कि cardiac muscles are those muscles which are specifically present in the heart and they are responsible for the heart beat. Heart beat के लिए क्या कहते हैं, उनके कॉन्ट्रैक्शन की वजह से हार्ट बीट जो है वो चलेगी और ब्लड जो है वो पंप होगा। स्केलेटल मसल्स और स्मूथ मसल के बरअक्स cardiac muscles are present only and only in the vertebrates. जबकि स्मूथ और स्केलेटल मसल्स के लिए अगर हम देखें वो इनवर्टिब्रेट्स और वर्टिब्रेट्स दोनों में मौजूद हैं, जबकि cardiac muscles they are present only in the vertebrates. Structure of cardiac muscles. Cardiac muscles को अगर हम देखें तो they are made up of cardiac cells. Cardiac muscle जो है कार्डियक सेल्स से बने होते हैं। कार्डियक सेल्स का जो स्ट्रक्चर है वो किसी हद तक जो है वो स्केलेटल मसल से रिलेटेड है। जैसे स्केलेटल मसल जो है वो स्ट्राइएटेड होते हैं, तो इसी तरह से जो कार्डियक मसल्स है वो भी स्ट्राइएटेड होंगे। लेकिन एक जो इंपॉर्टेंट इनका फंक्शन है वो है they are branched. Cardiac muscle जो होते हैं वो जो सेल्स होते हैं वो ब्रांच होते हैं, एक सेल आगे इस बाइफर्केट हो रहा है, फिर ये जो ब्रांचेस हैं ये आगे से दूसरे सेल के साथ कनेक्टेड होती हैं। स्केलेटल मसल्स में हमने पढ़ा था कि सेल्स कनेक्टेड नहीं होते। ये स्केलेटल मसल की अगर हम बात करें तो स्केलेटल मसल्स में सेल्स जो है वो कनेक्टेड नहीं होते, एक ही सेल जो होता है वो पूरा मसल बनाता है। जबकि कार्डियक सेल्स जो होते हैं ये इस तरह से ये एक सेल आगे बाइफर्केट कर रहा है, यहाँ एक सेल अटैच होगा, यहाँ दूसरी तरफ दूसरा सेल अटैच होगा। अब इन दोनों के दरमियान आमतौर पर एक स्पेसिफिक डिस्क होते हैं जिसको इंटरकलेटेड डिस्क कहते हैं। इंटरकलेटेड डिस्क डिस्क क्या करती हैं कि ब्रांच पॉइंट के ऊपर दो सेल्स को आपस में लिंक करती हैं। तो इसके अगर हम सम अप करें तो कार्डियक मसल सेल्स के जो होते हैं they are involuntary cells, involuntary cells हैं, they are striated, striation इसके ऊपर मौजूद है, they are branched. Branch का मतलब क्या होगा कि उसकी जो वो एक सेल आगे से ब्रांच होगा और उसके बाद ये ब्रांच जो होती हैं वो आपस में अगले सेल के साथ लिंक होते हैं through intercalated discs. Here we have diagram. इस डायग्राम में अगर आप देखें तो अगर मैं इस सेल की बात करूं, ये एक सेल है हमारे पास, दिस वन, ये सेल आगे से दो बाइफर्केट हो रहा है, तो इस तरह से एक और ये, तो तमाम कार्डियक सेल्स ब्रांचेस बनाते हैं। बाइफर्केट का मतलब दो ब्रांचेस बनाना, दो हिस्सों में डिवाइड हो जाना।
इसके अलावा अगर आप इसको देखें तो सेल्स के दरमियान एक दो सेल्स के दरमियान, जैसे ये सेल्स अगर हैं तो इससे आगे ये दूसरा सेल शुरू हो गया, इनके दरमियान एक ये डार्क कलर की एक जो लाइन नज़र आ रही है आपको, ये इंटरकलेटेड डिस्क है बेसिकली, जो सेल्स को आपस में कनेक्ट करती है। अच्छा, इंटरकलेटेड डिस्क का इंपॉर्टेंट बेनिफिट ये भी है कि जो मैसेज है वो बड़ी क्विकली एक सेल से दूसरे सेल को ट्रैवल कर जाता है, इसलिए तमाम हार्ट सेल्स इकट्ठे ही क्या करते हैं, कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स करते करेंगे जो स्पेसिफिक पोर्शन में पाए जाते हैं। स्ट्राइएशन है और they are the involuntary. What are the function of cardiac muscles? Cardiac muscle के अगर फंक्शन देखें, they are related to heart. जैसे cardiac muscles they continuously beat, contract करते हैं वो, यानी हार्ट बीट किस वजह से होती है, कार्डियक मसल्स के कॉन्ट्रैक्ट करने की वजह से है। तो they are continuously contracting and relaxing जी। इसकी वजह से इसका इंपॉर्टेंट रोल ये भी होगा कि they are involve in the pumping of blood. Blood को ये क्या करते हैं, पंप कर रहे हैं। ब्लड जब पंप करेंगे तो उससे बॉडी को क्या बेनिफिट मिलेगा, ब्लड के अंदर मौजूद है न्यूट्रिएंट्स जो तमाम बॉडी को पहुंचाएंगे। तो इस तरह से हार्ट के मसल के कॉन्ट्रैक्ट करने की वजह से तमाम बॉडी पार्ट्स को न्यूट्रिएंट्स मिल रहे हैं। इसी तरह से लंग्स के अंदर जो ऑक्सीजन ब्लड में आती है, जब वो ब्लड सर्कुलेट करता है हार्ट के पंप करने की वजह से, तो पूरे बॉडी पार्ट्स को ऑक्सीजन मिलती है। कार्बन डाइऑक्साइड जो बनती है टिश्यूज़ के अंदर, वो वापस आती है ब्लड के साथ। तो इसे हम कह सकते हैं कि कार्डियक मसल्स के फंक्शंस में they are actually involve in the pumping of blood, और उस ब्लड पंपिंग की वजह से न्यूट्रिएंट्स ट्रांसपोर्ट होते हैं, वेस्ट मटीरियल ट्रांसपोर्ट्स होते हैं, गैसेस ट्रांसपोर्ट्स होती हैं। इसके अलावा डिफरेंट टाइप्स ऑफ एंजाइम या हार्मोन्स जो होते हैं वो ट्रांसपोर्ट होते हैं, जो कि हार्मोन्स होते हैं वो ब्लड के थ्रू ही ट्रांसपोर्ट होते हैं। जी, अगर हम देखें अभी, अगर स्ट्रेंथ के लिहाज से देखें, अगर हम एक जनरल बात यह है कि अगर पावर के लिहाज से देखें तो स्केलेटल मसल ज़्यादा पावरफुल हैं, जो कि जाज के हैं, जाज के स्केलेटल मसल्स ज़्यादा पावरफुल हैं। लेकिन अगर वर्किंग के लिहाज से स्टेमिना वाइज देखा जाए तो कार्डियक मसल का स्टेमिना सबसे ज़्यादा है। स्टेमिना कहते हैं कितनी देर तक काम कर सकते हैं। तो कार्डियक मसल्स मुसलसल थ्रू आउट आवर लाइफ दिन रात चौबीस घंटे काम करते हैं। तो इसलिए अगर हम यानी जैसे हार्ट बीट को आप देख लें, एक मिनट में हार्ट बीट सेवेंटी टू टाइम्स है, तो यानी एक मिनट में हमारे कार्डियक मसल कितनी दफ़ा कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, सेवेंटी टू टाइम्स। और अगर हम बात करें एक दिन की, तो एक दिन में हमारे कार्डियक मसल तकरीबन वन लाख टाइम जो है वो कॉन्ट्रैक्ट करेंगे और रिलैक्स करेंगे, जिससे हार्ट जो है वो, जिन जितनी हार्ट बीट्स होंगी उतने ही दफ़ा कार्डियक मसल जो है वो कॉन्ट्रैक्ट करेंगे। इस तरह से अगर हम पूरी लाइफ की बात करें तो इट्स अबाउट 2.5 बिलियंस, यानी दो अशारिया पाँच अरब टाइम, दो अशारिया पाँच बिलियन टाइम जो है वो हमारे जो हार्ट के टिश्यूज़ हैं, cardiac tissue, they will contract, they will work.